रादे रादे फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब तो देखिए आज मैं न्यू वीडियो लेके आई हूँ आपके सामने सॉक्स का ये तीन साल की बच्चे के सॉक्स है और बिल्कुल रेडिवेट है आप शूज के अंदर पहन सकता है बच्चा देखो रेडिवेट की तरह लग रहे तो करते हैं स्टार्ट तो देखिए हम ये इस उन से बना रहे है तो ये three ply के उन होती है ये देखो इस्तरह से होती है ये देखो इसकी प्लाय लग रहो थी है अर आगकर नॉर्मल फुल से बना सकते है एक उसमें थोड़े फंदे ज्यादा डालने पड़ेंगे तो इसमें मैंने देखो, यह 40 फंदे डाले हैं, 40 फंदे हैं, अगर आप उससे बनाना चाहते हो, तो आपको 46 कम से कम डालने पड़ेंगे, तो हम मैं यहां से स्टार्ट करते हो, 46 डालने ही पड़ेंगे, आपको पतली हुला है, तो मैंने 9 नंबर्स लाई यूज किये इस पे, तो, यहा फिर दो स्लाई मैंने ये सीधी ले लिया है सीधी उल्टी परपल से फिर दो ओफवाइड से ले लिया है सीधी उल्टी अब दो फिर परपल से ले लिया है अब हम यहां से थोड़ जैन स्टार्ट करते हैं यह तो सिंपल था तो मैंने आपको बता दिया है वीडियो काफी लं है इससे purple से Això laver 3%, 4 और ये पाँच यह होगे अब हमने यहां पर दो final और फंडे ऐसे लेंडे में दो फंडे और यहां तेने पिर इने और यहां तीन फंडे फिर अपर परपल से लेने और दोसरा हम लेंगे और दोसरा को ऊन को और फिनिशिंग आती है धावा खिषता भी नेड़े जाना वारा तो फिर अब हम दो फिर ओफ़ाइट से बुनेंगे यह देखो अब यहां पर हम पांच लेंगे इसके बाद एक दो तीन चार पांच पांच अगर आपने फंद जावा डालें इससे तो आप यहां पर एक फं बढ़ा सकते हो यहां जैसे मैंने पांच लिये थे तो आप यहां छे ले सकते हो यहां छे ले सकते हो इस तरह से आप बढ़ा सकते हो अगर आपके कम है तो यहीं पर आप कम कर सकते हो इनको हमने इतने रहने देना है जितने हैं यह दो और तीन और दो साथ फंद है यह एक ह लेंगे हम इसको धागे को इस स्लाइप में इस तरह से लपेट लेंगे और फिर बुनेंगे तो तीन के बाद दो फिर परपल उसके बाद फिर पांच परपल एक तो तीन चार और ये पांच परपल होगे फिर फिर दो ओफ वाइट दुबारा से तो ये तीन हर्ट बनेंगे हमारे इसमें बस तो अब ये तीन परपल ये देखो इस तरह से और फिर दो ओफ वाइट और इस साइड हमारे सिर्फ चार फंदे बसते हैं एक साइड पांच बस रहे हैं एक साइड चार तो इससे हमें कोई फरपने पड़ेगा अब उल्टी स्लाइए में देखो यहां से यह देखो तीन ले चार एक सिंपल बूल लेंगे और फिर दोबारे इस तरह लपेटेंगे इस तरह सलाई में तो इससे यह दागा देखो इसके साथ बिल्कुल अटेश हो जाता है और फिर यहां एक एक यह आएगा फिर उसके बाद फिर नहीं चार ओफवाइट एक सी दो तीन और यह चार और यहां पर तीन हमारे पर पलाएंगे तो इसको हम दागे को आगे करने ऑफवाइट को इस तरह और देख़ो इस तरह लेना है आपने इस तरह से हर तीसरे फंदे में लेना है यह हमने और अब यहां से फिर दुबारा से चार ओफ वाइट दो तीन और यह चार और एक परपल फिर चार ओफ वाइट एक दो तीन और यह चार तो यह चार फंदे हमारे देखो इस तरह से आए गये अब फिर हमने यहांपे तीन परपल लेना है इस तरह से बस दृबागे को यहीं रखना है हर तीसरे फंदे पर तो ये तो इस तरह से फिनिशिंग आएगी हमारे दागे बिल्कुल नजर आएंगे आपको तो साथ साथ बुनेंगे तो हम इसको एक अब देखो यह जो दो है इनको हमने चार बनाना है दोना साइड से एक एक ले लेंगे तो यह चार हमारे उफवाइट होगे और एक हमारे परपल हो गया पहले तीन थे वह एक हो गया है और फिर चार तीन ये चार एक परपल फिर ये चार फिर ओफ वाइट एक दो तीन और ये चार अब बागी की जो बच्चे हमारे वह हम परपल लेंगे इस तरह सा हमारे उट्वाइप पूरी होगी अब सीधी की बारी है तो इस तरह सीधी की बारी है आब सीधी में ये एक दो टीन चार चार हमने परपल लिए, अब ये और चार ये हैं और एक ही वला, तो नौफ अंदे हमारे ये, नौ को हम आफ वाइट ही बुनेंगे, ये जो नौ फंदे हमको, नौ को आफ वाइट ही बुनेंगे, दो, तेन, चार, देखो इसको फिर दोबार से बता रही हैं आपको, मैं ये जो दागा साथ साथ चलेगा हमारे इसको इस तरह से लाई में इस तरह से करना है पांच, छे, साथ, आठ और ये नौ तो ये नौ परपल होगे हमारे ये देखो इस तरह से और अब ये तीन हमारे परपल होगे ये नौ और फाइट होगे तीन परपल होगे तो इसी के उपर हम यह देखो इस बीच वाल परपल इसको भी हमने वाइट ही बुलना है आयो क्या को समझा रहा होगा एक दो फिर तीन कि बस साथ धागों को साथ साथ चलाना है भूलना नहीं है नहीं तो यह पैराओं फसेंगे बच्चे के कोई भी आप स्वेटर बनाते कोई डिजैन दो कलर का तीन कलर का तो धागे आपने इसी तरह से लपेटने हैं जैसे मैंने आपको बताया है तो यह देखो अब यह होगे नौ वाइट तीन परपल नौ वाइट तीन परपल तो यह तीन हमारे हट बन के त्यार होएंगे अब उल्टी स्लाई में देखो हमने क्या करना है एक दो तीन थे यह अब हमने इनको चार बनना परपल को तो एक ऑफ़एट पुल लेंगे इसमेंसे अब यह साथ हम ऑफ़एट बनेंगे दो यह देखो इस तरह से लपेट के तीन चार पांच छे साथ यह साथ होगे अब यहाँ पर हमारे परपल यह पांच हो जाएंगे एक दो तीन चार और यह पांच और यह साथ वाइट एक साथ वाइट होंगे और पांच परपल होंगे दो तीन चार पांच छे और यह साथ बस इसी तरह से बुनना है आपने इसको यह देखो एक दो तीन चार पांच और फिर यह साथ दो तीन चार पांच छे और यह साथ तो यह हमारे अब साथ हो गया है दो से और यह परपल हमारे बढ़ रहे हो उलटी स्लाइबे हमारे पूरी होगी अब सीधी करेंगे बहुत तीजी ए देखो इस तरह से आ रहा है घसा इनकोमने पांच करने अब नीह जाएंगे पांच और यह 7 हो जाएंगे ये बढ़ जाएंगे और ये घड़ जाएंगे बस इनको जो हमारे ओफवाइट है इनको हमने अब घटाना है तो पहले नौ थे फिर साथ होगे फिर पांच हो जाएंगे अब उसके बाद तीन फिर एक तो ये देखो एक हमने बुन लिया वाइट का परपल और फिर दोबारा से एक अब देखो मैं गलती से धागा छोड रही है तो मैंों आप बताती है कि कई बार गलती से धागा हमारे रहे नहीं भी जाता है तो इसके हम कैसे करेंगे इसको मैं छोड दिया वी तो अगली स्लाइम बताती हूं, मैं आपको इसको फिर तीन, चार, यह पांच ले लिए हमने, अब यह धागा हमारा थोड़ा अलदेखर लंबा हो जाता है, यह मैं अगली स्लाइम बताऊंगे कैसे कवर करना है आपने, यह एक, दो, बागी इसको साथ ही लेके चलती हूं, त तीन, चार, पांच, यह छे, और यह साथ, यह देखो, अब इसको हमने पांच बनना है, आफ़ वैट को, एक, दो, तीन, चार, पांच, पांच होगी, अब इसको फिर साथ, बस इसी तरह से इसको लाइन को कम्प्लीट करते हैं, फिर उंट इस लही पे आते हैं, बहुत एजी है, और मुश्किल में लाती हैं, हर वीडियो में यह बताती हैं, कि मुश्किल मेरा कोई डिजैन ने होता, इसे कोई भी सीखने वाला एजीली बना सके, और अच्छा भी लगे, अब उल्टी स्लाई में हमारे वाइट हैं जो वह तीन रह जाएंगे, और पर्पल हमारे नौ हो जाएंगे, यह दो हम इसको भी बुल लेंगे, और यह हमारे तीन हो जाएंगे वाइट, और यह नौ हो जाएंगे, बस इस दाहवे को ऐसे चलना है, लेके, साथ साथ, अब पर्पल को लेकी चलना है, दो और यह तीन, एक, दो, तीन, चार, ताच, छे, साथ, आठ, यह नौ हो गया, अब यह तीन बुलने हैं, अब देखो हमारे धागा, यह यह वल धागा तो हम छोड़ा था ना, जो, उसको हमने कैसे कवर करना है, इस तरह से धागे आते हैं, अब नहीं लपेट होगे तो, तो अब हमने इसको क्या करना है, इसको लेके, और इस धागे के अंदर से, लेना है, सलाई को, देखो पहले यह, फिर धागे के अंदर से में सलाई को लेना है, और फिर बुलना है, अगर आप भूल जाते हैं, तो तो यह हो गया कवर हमारा अब इसके चक्क्र में मैं इसको परपल को भूल रहे हूँ है तो बस अब बस सीधी स्लाई है हमारी एक इसलाई और बचिए इसके और उसके बाद हमारा यह पूरा हो जाएगा अब देखिए अब हमने क्या करना है अब यह हमारे तीन थे और फैट अब हमारा एक रह जाएगा बाकि सारे परपल तो हमारे स्लाई यह पूरू हो जाएगी उसके बाद हमने दो स्लाई परपल लेकर फिर आफ वाइट की दो धारिया यह इस तरह से धारि डालनी है दो यह हमारे अब एक रह जाएगा यहां पर और हमारा यह हर्ट बनके त्यार हो गया अब पर्पल हम हमारी दो की जगे तीन लाई आएंगे पहले हम आफ एट यह दखो बनके त्यार हो गया अब दो सलाई हमारी पर्पल की आएंगे इसके बाद तो बन गया डिजान हमारे यह बला तो अब हमने इसको और फट को इस साइड लेके चलना है या तो आप तोड़ सकते इसको यहां लगा सकते हो नहीं तोड़ना तो साथ साथ लेके चलना पड़ेगा आपको अब हमारे तीन सलाई आएंगे पर्पल की क्योंकि हमारे सीधी सलाई तीन के बाद ही आ रही है वाइट को हमने चाहो तो आप तोड़ सकते हो चाहे तो आप साथ साथ लेके चलना सकते है इस तरह से ही तो मैं तोड़ूंगी नहीं है इसको साथ साथ लेके जा रही है इस तरह से तो फिर तीन सलाई के बाद मैं आपको बताती हूं क्या करना है आप देखे तीन फंदे हमने तीन सलाई से और यह लिए पर्पल की फिर दो फिर हमने पर्पल की लिए हैं अब इसके बाद देखो हमने इसको हाँ को ऑफ़ड से बुनना हुड है यहिंशा से बुनने हम।को रोठे हैं का धुर्टी है है 40 है मेरे पंदैने 20 हैं 20 है 1王 20 है चौप से बुन यहैं और उन यह से तर्ण हो जांगी मैं इन इसे नहीं को रहने दोंगी इसे देखो अब क्या करना है मैंने दिन बताते हैं आपको यह बीस फंदे बुन ली हमने दोस लाई हो यह हमारी बीस फंदे की पहले मैंने बताया थे दूसरी तरीके की एडी थी यह सिंपल एडी है यह देखो अब हमने क्या करना है अब इसको उतार बें मैंसे इस तरह निकाल देंगे तो 2 संदॉ को एक हो गया जहाए हम घटा रहें इंको अब 20 की हमने 18 क हम फिस के हमने 18 करना है एक हम लास्त में घटाएंगे और एक हमने स्टार्टिंग में कर लिए है और उल्टीस्लाय में कुछ भी हम नहीं है झाना niba का यह सिम्पल सिम्पल काति हा मयरों को हैं यह बहां सबसक्राइब को तो कउनसे डोको खैचाफ खोरे कचा ब्योंव दो का अगुश्न दस स्लाईयां बुनने टोटल अल्ला हमारे 10 फंदे बुसने चाहिए है जब तक हमारे 10 फंदे न बुसते तब तक हम इन को बुनेंगे 20 के हमने हाफ करना था giờ थो ठाप हमारे 10 हुए तो पांस स्लाईया नहीं दो तो हमने ऐसे ले लिए थी दो और ये तो बारस लाइई है तो तल तो दिखो हमारे दस फंदे बचे हैं यह देखो एक, दो, तीन, चार, पाँच, बीस फंदे थे और हमने और अरद ही इसको गटा दिया पांच, पांचे सैड तो दस घट गए हैं और दस ही हमारे रह गए हैं बागी अब इनको उल्टी स्लाई को हम बुल लेंगे सीधी में हमने घटा दिया उल्टी को बुलेंगे बस आपने ये चीज देहान से देखनी हो यह देखो, एक फंदा, यह देखो, यह 10 बुल दिये, अब 11 फंदा हमने यहां पर लेना है, देखो, इस पर, यह देखो, तो 5 फंदे हमने इसी तरह से उठाने है, हर सलाई में, एक फंदा, तो 11 फंदे होगे हमारे, और अब इसको बुल लेंगे, हम सीधी सलाई आगी हमारी एक इसको होगा यह कि हमें सुई से निसलना पड़ेगा इसको दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा देखो अब यह हम घटा रहे थे इनको अब हम उने बढ़ाने आए अब एक फंद हम यहां से उठाएंगे देखो इस तरह से यह होगे हमारे 12 फंदे तो अब हमारे उल्टी सलाई आगी तो उल्टी सलाई में आप 12 फंदा को बनेंगे और बस इसी तरह दोनों साइड से हमने एक एक फंदा उठाते जाना है बढ़ाते जाना है मतलब तो यहां में टोटल 20 फंदे दुबारा से करने है जो हमने घटाए थे हम बढ़ाएंगे अब पर डिस्टेंस हमारा बराबर होना चाहिए यह देखो अब हम यहां से उठाएंगे इस तरह हमारा बढ़ते चले जाएंगे और एडी बनती चली जाएगी जो मैं पहले भी कई बार सिखा चुकी हूं वह एडी भी बहुत असान है उस एडी कहिए कि आपका पैर बहार ने निकलता कई बार एडी उपर हो जाती है ब्लूज भी होते हैं तो उसकी फिटिंग इसकी थोड़ी कम बैठती है बबच्चों के लिए सही है यह वह बिल्कुल परफेक्ट होती है जो मैंने पहले सिखाया है आपको यह होगे हमारे अब 14 होगे तो इसी तरह हमारे अब बढ़ते चले जाएंगे और 20 कर लेंगे हम यहां तक आके यहां तक आजाएंगे हमारे 20 हो जाएंगे और फिर उसके बाद बताते हूं आपको आई है कि आपको सारा समझा रहा होगा बहुट इसी तरीकी से बता रही हुए मैं आपको आप ऐसे बढ़ा सकते थे बस लेकिन उसके बाद फिर सिलना पड़ना था और सिलाई निकल जाती है फिर तो इसी में टैस्ट करना बता रही है आपको बस यहां से इस तरह उठा लिया बस आप में 20 करने के बाद फिर बता दिया आपको तो देखिए एडी बन गी है हमारी और यह हमारे 20 फंदे हो गया है अब हमारे टोटल बीस ही है और बीस ही है चालिस से वापस आ गया है तो अब हमने इसको एक ही कलर से बुनना है परपल से ही सारे को खटा बुनना है जब तक हमारी पैर की लंबाई ने हो जाती है तो पैर की लंबाई आप देख सकते हो यह एड़ी में फसा के बचेगी और उंगलियों के नीचे तक आप बुन लेना उसके बाद फिर में पंजा बताऊंगे आपको कैसे बनाना है यह सिर्फ आपने सीधा उल्टाई बुनना है जब तक पैर की लंबाई ने हो जाती है यह देख़ो यह थोड़ा से डिस्टैनस आएगा यह थोड़ा आ रहा है इसको हमने क्या करना त्थ यह अगर राते तो फंदभ की यह थे निचेशन ai करनेgenderahiten बेंसे हम बूल लेंगे इसको यह हमारा दो कई की हो गया फंदा भी नहीं पड़ा और हमारा कवर भी हो गया है बस अमोल टी स्थपनाः बनेंगे जब तक लंबाई न रेती फिर पंजाब तो में परस यह स्पोस्जी बच्ची की एड़ी है वैसे है यह मेरी तो ऐसे फसाना आपने और यहां से यह तरह से यहां तक आना चीए यह तक अगर यहां तक आ रहा है फिर हमने पंजा शुरू करना है तो यह देखो मैंने अब कलर चेंज कर दिया इसका तो आफ एक लगा उसक कर देखरा रहा है इसमें से हमने इसको बुनीवी पोडा लेंगे तो यहां यह हमारा दो का एक हो गता दी Ahhh जो हमारे फंदे हैं यहां सेंटर में अपने ए एक कुछ भी मार्कर लगा Ale जिससे आपको पता यह हमारा beach का center है यहां पर हमने दो फंद गट आने हैं तो एक फंद हमारा यह घट गया तो आप चाहो तो दोस्ट लाइए पहले white की ले सकते हो कि आपने तो यह दिखने अपनी चाहिते हो इस संटर है हमारा जैसे यह हमारा सेंटर यह वला तो 20 सेड़ है और 20 हमारे इस साइड है तो अब मैंने कितने यहां पर यह 19 बुल ली है एक घटा दिया तो अठा रहा हो गहे तो आम यहां पर यह दो का एक करूंगे यह दो का एक कर दिया और यहां भी दो का एक करूँगी इस तरह से उतार लूँगे इसको और इस तरह देखो इसमें से निकाल दूँगी तो ये दो हमारे दो गए एक दो कै दो बार हो गया हमारे दो होगया है इस सेंटर में लेना आपने और मारकर लगा देना नहीं अई तो कन्फूजन हो जाएगी आपको अब बागी के फंदे हम बुल लेंगे और लास्ट वाला हमने यहां ऑवी घटाना है तो हमारे एक ईस्लाई में चार फंद धड़ते हैं heartfelt में आजा Yay और किस ले में five-tending आए इसज़ में हमं अक्षोद नहीं है मैं उल्ट ला Union स्लेंघ्र केम करूं कि एकश दिल्म हों कि आहिं है इस धार हमने यह नहीं ओ आ इसे हम रहना उतशित करना हूं यह दो बच्चे हैं तो दो का एक कर लेंगे हम इस तरह से यह हो गया तो अब हमारे यह 20 के 36 बच्चे आगे हैं बस इसी तरह आपने अब उल्टी स्लाई में हमने कुछ भी नहीं करना सीधी में फिर घटाएंगे तो देखे फिर इस तरह घटाने हमने यह दो का एक ले लिया सेंटर में और यह उतार लिया यह आप तीन का एक भी कर सकते हो जैसे आपने करना है वैसे आप कर सकते हो मेरा कहने का मतलब है यहां हमने 2 घटाने है जैसे आप V-shape में घटाते हो गले में वैसे भी आप घटा सकते हो तो यह मैंने 2 घटा दिए देखो एक साइड के लेना एक साइड का यह सेंटर के ऐसे ही रहेंगे दोनों फंदे तो आपने जैसे भी घटाने है दो फंदे यहां है। अक जितने पंजेगि छोड़ने आपने फिर वहाँ पे आपने बंद कर देने हैं तो मैं आपको सुई से बंद करना बतावांगी कैसे करने है मासलाइ aged से बीफ्न कर सकते हैं क्यूं वार्ची है यह मार्ची जबंद दो कर दिया हृ यह देखो यह दो का एक कर दिया और उल्टी स्लाई में कुछ नहीं करना बस यह continue रखना है यह जो हमारे सेंटर वाले फंदे बस इनको घटाना है और यहां वालों को चार फंदे घर जाते हैं हमारे हर स्लाई में और उल्टी स्लाई में हमने कुछ भी नहीं घटाना तो मैं इसक तरह हम दूसरा बना लेंगे बस इसकी सलाई करना है और जाब समरा त्यार है तो यह देखे मैंने सरफ 10 सलाईया लिया यह टोटल मेरी 10 हैं तो मेरी 40 फंदे थे और यह 20 बची हैं 10 इससाइड और 10 इससाइड तो यह दो कि धारी इस तरह आ रही है इसमें दिखाई कम देरी ब धागा है स्यूवितकर और 21 बच अदृज और 11 ऐ यहसाज प्मरानों आई विश gemeinsam मेरी 50 को स्यूवाय कैसे मेरी 50 को हम फंदा आई चानलब स की निकालता है और 30 अब 14 1 मिरी 50 से दूसरे टिसुत अससे दिधान साट फंदे से वीदै ब द्यला वापकर करना। मैंने पहले भी कई बार बता हुआ आपको सवैटरों में भी azok में इसे पूंद Lum नजिखा उ कईज से दूसरे में सुई डालके और अपनी साइड को सुई ले आएंगे देखो एक स्पेशल वीडियो मैंने डाला हुआ है सुई से पंदे कैसे घटाने है अब देखे दूसरा सोक्स हमने सेम वैसा ही बनाया बट अब पहले वाले में हमने यहां से एडी बनाई थी यहां से स्टार्ट की थी त यहां से हमें वाइट से सेम बनानी है वैसे ही वाइट से यहां पर हम हाफ ले लेंगे हाफ हमारे 20 होते हैं तो एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा चौदा पांच 15 16 17 18 19 20 यह मैं इसलिए बता रही हूं कि बनी तो सेम है बट मेरे को पहले मैंने वीडियो डाला था जैंस का तो उसमें पता है तो मैं दूसरा भी आप बता देते तो तो इसलिए बता रही हूं है कई बार कंफ्यूज हो जाते हैं तो 20 हमारे सैड है 20 हमारे सैड है तो हम यह से टर्ण होंगे अब इसको हम छोड़ देंगे और इस सलाई में रहने देंगे अब हम क्या करेंगे देखो यह एक और यह दूसरा बुन लिया और जो उतारा इसमें से हम इसको इस तरह निकाल लेंगे बस सेम वह है और एक सेड़ से घटाएंगे उल्टी सलाई में हमने कितने रखने हैं बहुत ही इजी सोक्स हैं बिल्कुल महनत नहीं लगती इनको बनाने में और लगते कितने सुन्दर हैं यहां समयन दो घटा दिस और बताया नि मैंने आपको दो के एक कर दिया था और उल्टी सलाई में हमने कुछ नहीं घटाना बस सेम वैसे ही बनाने हमने बागी सब कुछ वैसे ही बनेगा पंजाबी और यह बस एड़ी हमने इस साइड रखनी है दूसरी साइड क्योंकि हमारे सलाई एक साइड आने चाहिए अधराज एक साइड आप बना होगे तो सलाई एक पीछे इस तरफ आएगी एक आगी तरफ बस यह फर्रक पड़ेगा बाकी तो आपका सेमी बनेगा अगर आप इस साइड से बना देते हो तो बस इस तरह हम गटाते रहेंगे आगे मैंने आपको एड़ी पहले बता दिया कैसे बनाने है क्योंकि वीडियो बहुत ज्यादा लंबा हो जाता है अगर मैं आपको स्टेप बाई स्टेप बिल्कुल बता हूँ तो आई होब कि आपको समझ आई गया होगा तो देखेंगे यह हमने इस तरह से अलिया बस यहां से इन अपने नजे बनने के बाद श्लाई करनी आपने शीम्पन और इसको सीधा करके फिर देखो इस तरह मसला ही थोड़ी आसी कीजिएगा जो दिखे न और इसी तरह हमने देखो दोनों किस लाई कर लिए तो आप मिनको कमेंट बॉक्स में जुरू बताना कि सॉक्स कैसे लगे कमेंट जुरू करना और चैनल को लाइक और सस्कार जुरू कीजिएगा और आने वाली नॉटिफिकेशन के लिए आप बैल आइकन जुरू दबाना एक घंटी होती है उसको जुरू दबाना ताकि आने वाले वीडियो आप तक उसी दिन पहुंच जाए जल्द से जल्द तो